हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि bihar polytechnic और bihar paramedical का सिलेबस क्या है, आपको सिलेबस का पूरा डिटेल कहाँ से मिलेगा, आपको पढ़ाई कैसे करनी है ताकि आप अच्छे से जो है स्कोर कर पाएँ और आपको आसानी से एडमिशन जो है सरकारी गवर्नमेंट कॉलेजेस में मिल पाए। एग्ज़ाम में कौन-कौन से जो टॉपिक हैं उससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, किस किस सब्जेक्ट से कितना क्वेश्चन रहता है, उसके बाद एग्ज़ाम का समय क्या रहता है, सारा डिटेल हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब ताकि आने वाले हर एक वीडियो के अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। अगर आपने हमारे TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन कीजिए, ठीक है। फॉर्म ऑनलाइन हो रहा है, अगर आपने फॉर्म ऑनलाइन नहीं किया है तो फॉर्म ऑनलाइन जा कर के कीजिए। आज से फॉर्म ऑनलाइन स्टार्ट हो गया है, उस पर भी मैंने पूरा डिटेल वीडियो बना दिया है आप सबों के लिए। यहाँ पे देख सकते हैं, ये है पहला जो है वो पॉलिटेक्निक के लिए। पॉलिटेक्निक का एग्ज़ाम जो होगा वो दो घंटे पंद्रह मिनट का होगा, चार सौ पचास नंबर का एग्ज़ाम होगा, ठीक है, जिसमें कि भौतिक विज्ञान के तीस क्वेश्चन रहेंगे, रसायन विज्ञान के तीन क्वेश्चन रहेंगे और गणित के तीन क्वेश्चन रहेंगे। फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स से टोटल नब्बे क्वेश्चन रहेंगे, जिसका पूर्णांक डेढ़ डेढ़ सौ पर पेपर होगा, जो साढ़े चार सौ नंबर का एग्जाम होगा आपका, ठीक है स्टूडेंट। तो आपको क्या करना है कि आपको पढ़ाई के लिए bihar polytechnic का एक बुक आता है जिसका नाम है अरिहंत का bihar polytechnic बुक, आपको उससे जाकर के पढ़ना है। और आपका जो एनसीईआरटी का बुक है उससे आपको न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन को रेडी करना है। बच्चों क्या होता है कि बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर हैं जो आपको ऑनलाइन में क्या पढ़ाते हैं वो आपको नहीं पता चलेगा, वो मैं जानता हूँ। वो क्या करते हैं, कोई गाइड खरीद लेते हैं, उसी गाइड से आपको पढ़ाएंगे। उस गाइड में जो क्वेश्चन है वही सिर्फ यूट्यूब पर डालेंगे, वीडियोस बना के कोर्स बेचेंगे, तो इससे आपका फ़ायदा नहीं होने वाला है। अगर एनसीईआरटी बुक वगैरह से क्वेश्चन आ गया ना, पक्का मैं कहता हूँ आप फंस जाओगे, उस क्वेश्चन को नहीं कर पाओगे। इसलिए किसी भी यूट्यूबर का ध्यान नहीं देना है। ऐसा कोई यूट्यूबर नहीं है जो इसकी प्रिपरेशन करवाता हो। बहुत सारे ऐसे टीचर हैं जो प्रिपरेशन करवाते हैं लेकिन वो यूट्यूब पे नहीं है, ठीक है। यूट्यूब पे बस ऐसे लोग हैं जो अपना कोर्स बेच रहे हैं, अपना प्रमोशन कर रहे हैं, ठीक है। और रही एक बात कि गवर्नमेंट कॉलेजेस मिलने की, अगर आप अच्छे से काउंसलिंग कराते हो ना, चॉइस फिलिंग वगैरह अच्छे से करते हो, कितने रैंक पे कितने नंबर पे कौन सा कॉलेज मिलेगा, मैं तो दावे के साथ कहता हूँ थोड़ा बहुत नंबर कम भी आपका रहता है तो हंड्रेड परसेंट आपका जो है एडमिशन हो जाएगा। अगर आपका कोई डाउट रहता है एडमिशन काउंसलिंग के रिगार्डिंग तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा व्हाट्सएप डिटेल दिया गया है, आप जाकर के व्हाट्सएप पे कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, हमारी एक्सपर्ट की टीम आपको जो है वो रिप्लाई करेगी। और कोई भी ऐसा यूट्यूबर जो है आपके लिए ऐसा सर्विस नहीं देगा जो आपसे वो बिना पेड सर्विस के आपसे बात करे, आपके मैसेज का रिप्लाई करे, ठीक है।
तो ये हो गया पॉलिटेक्निक का। पैरामेडिकल में हम आते हैं इंटर स्तरीय, ट्वेल्व स्तरीय, जिसमें कि आपको सामान्य विज्ञान, जीके, अंक गणित, हिंदी, अंग्रेजी, सामान्य ज्ञान, ठीक है। तो इसके लिए आपको कहाँ से पढ़ना है, तो इसके लिए भी अरिहंत का एक बुक आता है, आप उस बुक को पढ़िए। या प्रेफरेंस के लिए बहुत सारे, जैसे कि हिंदी व्याकरण के लिए तो आप कोई भी बुक ले सकते हैं, ठीक है। सामान्य ज्ञान के लिए आपको लूसेंट वगैरह से प्रिपरेशन कीजिए, या जो जनरल स्टडी जो पेपर वगैरह आती है ना, आप उसको पढ़िए, क्योंकि अभी रिसेंट के अगर क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो आप लोग नहीं बता पाएंगे। इसके लिए आपको पेपर वगैरह पढ़ना है। और रेफरेंस के लिए आप लोग अरिहंत का बुक जो है उससे पढ़ाई कीजिए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर हैं जो अरिहंत का बुक ही आपको ऑनलाइन क्या करेंगे, दस क्वेश्चन बोर्ड पे बनाएंगे, वही दस क्वेश्चन आपको बता देंगे, वो दस क्वेश्चन में आपका दो घंटा ख़त्म हो जाएगा। ऐसे में क्या करेंगे कि आपका सही से प्रिपरेशन नहीं हो पाएगा। आप जा कर के अरिहंत का बुक मार्केट से लीजिए, अपने से खुद से प्रिपरेशन कीजिए। और रेफरेंस में आप बहुत सारी अलग अलग जो बुक है उसको आप ट्राई कर सकते हैं, जैसे कि मैथ्स के लिए सगीर अहमद वगैरह का बुक जो है वो आप ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। अंग्रेज़ी के लिए आपको क्या करना है, जैसे कि रेंस एंड मार्टिन वगैरह आता है उसको आप ट्राई कीजिए, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चन कहाँ पूछेगा इसका कोई सिलेबस नहीं है, ठीक है। जैसे कि हिंदी का कोई सिलेबस नहीं है, अंग्रेजी का कोई सिलेबस नहीं है, सामान्य ज्ञान का कोई सिलेबस नहीं है कि कहाँ से क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है। तो एनसीईआरटी वगैरह जो है उससे क्वेश्चन नहीं आते हैं, क्योंकि इस जो है इसके एनसीईआरटी बुक नहीं है, ठीक है। और जो अरिहंत है वो आपके लिए एक माध्यम है, जो यूट्यूबर पढ़ाते हैं वो सारे बुक का कंटेंट रहता है कि भैया यहीं से क्वेश्चन आएगा, तो ऐसा कुछ नहीं है। जीके खुला वातावरण है, कहीं से भी क्वेश्चन आ सकता है। दस साल पहले, बीस साल पहले, दो सौ साल पहले, दो हज़ार साल पहले का भी जीके का क्वेश्चन आ सकता है और रिसेंट का भी आ सकता है। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखना है। टोटल जो नब्बे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, साढ़े चार सौ नंबर का आपका क्वेश्चन होगा और एग्ज़ाम जो होगा दो घंटा पंद्रह मिनट का होगा, ठीक है बच्चों। उसके बाद पीएमएम पैरामेडिकल जो मैट्रिक स्तरीय हैं उसमें टोटल नब्बे क्वेश्चन होंगे और टोटल जो मार्क्स होगा वो चार सौ पचास नंबर का होगा, जिसमें कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायोलॉजी, ये जो नॉर्मल पीसीएम, पीसीबी है ना, ये आपको एनसीईआरटी से प्रिपरेशन करना है, ये सब एनसीईआरटी से ऑब्जेक्टिव फेंकते हैं, ठीक है। उसके बाद हिंदी, अंग्रेजी, सामान्य ज्ञान के लिए मैंने नॉर्मल आप जो भी बुक आती है किसी भी राइटर की उसको पढ़िए, सामान्य ज्ञान वगैरह किसी लूसेंट वगैरह सभी पढ़ाई कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। तो ये रहा आपका सिलेबस। इसके लिए कोई भी सिलेबस जो है वो फिक्स नहीं है। फिजिक्स केमिस्ट्री के लिए तो आप एनसीईआरटी के थ्रू जा सकते हैं, और जो भी अदर हैं जनरल के जो भी सब्जेक्ट है उसके लिए आपको अरिहंत का बुक लेना है, ठीक है। तो कौन कौन से बुक है वो मैं आपको बता देता हूँ एक बार।
देखिए, ये आप बुक जो है वो ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं और इस बुक को आप ऑफलाइन भी खरीद सकते हैं, ठीक है। ऑफलाइन प्रीफर कीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। इस बुक से आपको प्रिपरेशन करना है, ठीक है। इस बुक यूट्यूबर जो है इसी बुक से पढ़ाते हैं, ठीक है। आपको बुक खरीदते समय ना आपको ध्यान रखना है कि अगर आप टेंथ पास है तो आपको मैट्रिक स्तरीय बुक खरीदना है, ट्वेल्थ पास है तो आपको इंटर स्तरीय बुक जो है वो खरीदना है, ठीक है। उसका पॉलिटेक्निक के लिए ये बुक है, इस सब बुक आप खरीद के प्रिपरेशन कीजिए। किसी भी यूट्यूबर के चक्कर के झांसे में नहीं आइए, बस वो अपना कोर्स आएंगे बेचेंगे, उनको काउंसलिंग भी नहीं कराना होता है, वो आपको इन्फॉर्मेशन भी नहीं देंगे, ठीक है बच्चों। आप उनको कॉल कीजिएगा, मैसेज कीजिएगा, बिना पैसे के वो बात ही नहीं करेंगे, ठीक है। अगर आपको कहीं कोई डाउट होता है तो आइए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारी एक्सपर्ट की टीम आपसे बात करेगी और आपके जो भी डाउट है उसको क्लियर करेगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, थैंक्स फॉर वॉचिंग।